आप Hello, I am Hamad Ali and our course Java for beginners का आज का हमारा topic है operators Operators जैसे के हम जानते है कि ये किसी ने किसी दो operants के पर operation करने के लिए use होते हैं हमार काँ Java के इन तर कई operators हैं जिनमेंसे कुछ arithmetic operator है कुछ conditional operator है और कुछ हमारे पास ऐसे operator भी है जो के single open के पर भी apply हो सकते तो जो operator हमारे पास एक से ज्यादा open के पर apply होते हैं उनको bindü operator बोलते है और ऐसे operator जो के single variable या single open के पर apply होते हैं उनको हम uniri operator बोलते हैं आईए हम इसको दरält net mean के पर फुछा सा practice करके देए सबसे पहले हम जो अपरेटर है कि इसको हम देख लेते हैं कि यहां हमने एक सिंपल सा अपरेटर यूज़ किया है प्लस का प्लस का उकरेटर देख जब कीटर उस दो वेरिशम्ट की इसको प्लस कर सकते हैं और प्लस के जड़ से यहां पर एक वेरिशम्ट को ले रहता हूं एक वेडिबल और फ्लस टो भी यह इपना हमारे पास यहां पर answer आता है इसी तरह हम जो हमारे पास operator है दूसरे subtract का operator उसको use करेंगे तो हमारे पास subtraction का result आजेगा क्योंकि 20 में से 10 minus करेंगे तो minus 10 की आएगा इसी तरह हमारे पास multiply का operator है अगर हम इसको और इसको multiply करें हम किसी constant के साथ तो इस सुरत हमारे पास क्या जाट आएगा इसको हम देख रहे हैं अगर हम देखें तो हमारे पास जो left to right sequence बन रहा है वो a के अंदर b plus हो रहा है तो a के अंदर अगर हम b को plus करें तो 10 plus 20 is equal to 30 multiply by 4 it should be equal to 120 बट यहां में जो हमारे पास answer आ रहा है वो 90 आ रहा है तो यह math का एक rule है कि multiply और division की जो precedence है वो plus और minus operator से ज़्याद होती है तो यहां में इसने सबसे पहले क्या किया है सबसे पहले इसने b को 4 से multiply किया है और उसके बाद इसने उसमें a की value को add कर दिया तो b की value थी 20 20 को जब इसने 4 से multiply किया तो हमारे पास आया 80 और 80 में जब इसने 10 plus किया तो हमारे पास जो answer आया है वो 90 आया है तो यहां पे बस आपको यह बतारा था कि a जो operators है इनमें जो plus और जो deviant है इसकी procedures जो है वो plus और minus से ज्यादा है इसके लावा हमारे पास एक operator use होता है mod का operator mod का operator हमें क्या बताता है mod का operator हमें यह बताता है कि अगर कोई दो variables तो एक variable को दूसरे variable से divide किया जाए तो जो remainder बचेगा वो क्या होगा वो यहां पे बता रहा है let's say कि मेरे पास a के अंदर value है 6 और मेरे पास जो b की value है वो let's say 5 है और अगर मैं इसको mod करूँगा तो मेरे पास जो answer आएगा वो मेरे पास 1 आए अगर मैं इसको 4 के साथ करता हूँ तो फिर मेरे पास क्या answer आएगा फिर मेरे पास 2 आएगा और अगर मैं इसको 2 के साथ करूँ तो चुक्के 6 2 पर पूरा पूरा divide हो जाता है तो मेरे पास remainder है वो क्या बचेगा मेरे पास remainder 0 बचेगा इसी तरह 3 के साथ 20 का remainder 0 आएगा क्योंकि 3 पर भी 6 completely divide हो जाएगा लेकिन अगर कोई value 6 से बड़ी है यह divisor जो है वो बड़ा है actual value से तो उस सुरत में जो remainder होगा वो actual value आलेगी यानि कि जो जिसको हम divide कर रहे है वो ही हमारा remainder होगा इसके लावा हमारे पास जो operators है उनमें assignment का operator है और उसके लावा agreement assignment का operator है इसी तरह यह operator हम assignment operators को भी देख लिए है assignment operators हम राज यह है कि अगर मैं statement के अंदर एक value को किसी variable के अंदर किसी दूसर variable की value add करके वापिस पहले variable में add करना चाहता हूँ जैसे कि मैं आपको लिखके दिखाता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि c के अंदर a की value add होके c को ही assign हो जाए c is equal to c plus a अगर मैं चाहता हूँ कि कुछ इस तरह की चीज मैं चाहता हूँ अगर मैं यह चीज चाहता हूँ तो यहां पर यह error करे रहा है initialize c को भी हम किसी variable से initialize करवा दें तो यहां पर कहा रहा है कि c के अंदर मैं अगर इसको add करूँगा तो c की initial value क्या होगी जो के logical question है तो c की value हम कोई भी value ले रहते हैं अब c की value यहां पर है 3 और a की value है 6 तो 3 और 6 आपस में add होके हो जाएंगे 9 और अब जो c की नई value होगी वह मारे पास आएगी 9 ठीक है जी अचारा अगर मैं इसको अगर single operator से करना चाहूं तो उसके लिए जो मेरे पास operator है वो यह प्लस equal अब अगर मैं इसको लिखूँगा तो इसका भी answer में यह 9 ही मिलेगा तो basically assignment operator क्या करेगा कि जो भी operation होगा वो operation apply करने के पास जो नहीं value आएगी उस variable के साथ उसको assign करते जाए इसी तरह ज़र मैं c minus equal a लिखना हो तो इसका मतलब है c is equal to c minus a c minus a क्या है मेरे पास 3 minus 6 which will be equal to minus 3 और तो अब जो c की value आएगी मेरे पास क्या आएगी minus 3 आएगी and so on इसी तरह आप जो बाकी assignment operator है उनको आप practice कर सकते हैं conditional जो operators है उनकी value हमारे पास जो आती है वो आती है boolean में true या false की सुरवी है let's say मेरे पास operators जो है वो क्योंकि मैंने आप से जाए कि boolean में आती है तो इसकी value मैं boolean में save करूंगा let's say मैंने variable का नाम रख दिया है boole और इसके साथ मैं कर रहा हूँ a is greater than b अब मुझे नहीं पता के a greater than b है लेकिन यहाँ पे a greater than b नहीं है क्योंकि a की value 6 है और b की value 8 है तो जब हम इस boole को print करवाएंगे तो हमारे पास जो answer आएगा वो आएगा false और इसी तरह यह greater than का operator है अगर मैं less than का operator लगाता हूँ तो a की value b से less है तो its mean कि जो boole के अंदर value save होगी वो में पास save होगी true और जब मैं इसको print करवाऊँगा तो it should be true इसी तरह एक और operator है हमारे पास यह equality का operator है यह हमें यह चेक करके बताएगा कि क्या यह दो variable आपस में equal है या नहीं है अगर तो यह equal है तो true आएगा otherwise false आएगा चुक्के यह दोने equal नहीं है तो हमारे पास आएगा false अगर मैं a की value भी 3 कर दू oh sorry a की value 8 कर दू जो के b की value है तो अब यह दोनों operator के अंदर value है वो equal है तो में पास जो answer आएगा वो आएगा true आपस हम a की value को 6 कर देते है और यहाँ पे एक निया operator apply करते हैं जो के है not equal to not equal to equal to के विल्कुल उलट है यह हमें यह बताता है कि क्या यह जो दो variables है इनकी जो value है वो unequal है के नहीं यानि कि अगर तो इन दोनों की value different होगी तो इसका answer true होगा otherwise false होगा हम इसको execute करके देखते हैं तो हम देख रहे हैं कि a और b की value आपस में अगर मैं a और b की value को similar करते होगा तो यह इसका answer false आएगा इसी तरह हमारे पास और भी operators है और का और and का और का और and का operator इसनिए use होता है कि यह अगर हमने अभी single condition apply की है अगर हम एक सी other conditions apply करना चाहते है 2 या 3 या 4 या multiple conditions के लिए तो फिर हम अन conditions के दर्मयान में एक operator use करते हैं जिसको हम कहते है or या and का or operator का मतलब यह है कि जितनी भी हम conditions लगाएंगे उन में से कोई condition में true हो जाएगी तो जो overall result आएगा वो true होगा and का मतलब यह है कि जितनी भी conditions लगाएगे उन सब का true होना जरूरी है अगर हमें true चाहिए तो उन में से एक condition में false होगी तो उसका answer जो होगा हमारे पास क्या आएगा false आएगा तो यहाँ पर अभी हम एक और condition लगाके देख लेते हैं और और के साथ यह और का operator है और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि क्या a जो है वो greater है एक ही value जो है वो c से बड़ी है और हमारे पास जो दूसरी condition है बहाँ पे हमारे पास जो value आएगी वो true आएगा तो अगर दूसरी value हमारे पास true है और पहली value भले से हमारे पास false भी हो तो even then जो हमारा output होगा वो क्या होगा output हमारी true ही आएगी whereas अगर मैं end operator use करता हूं तो end operator मुझे यह बताता है कि मेरे पास दोनों conditions का true होना ज़रूरी है अब मुझे पता है कि right side वाली condition मेरी true है और left side वाली condition मेरी false है तो इसका answer जो मेरे पास आएगा वो false आएगा अब अगर मैं यहां पे इसको equal कर दो दोनों conditions को true कर दूँ आप जानते हैं कि a की value 6 है b की value 6 है यह जो है वो c से greater है इसका मतलब है कि यह दोनों conditions जो है हमारे पास true है अगर यह true है तो इसका मतलब बुलियन मेरे पास जो value आएगी वो क्या आएगी true आएगी तो यह हमारे पास add operators इसके लावा not operator है not operator क्या करता है कि not operator जो भी हमारे पास condition होगी इस वाग बुलियन में जो भी हमारा answer आ रहा है यह उसको हमेशा reverse करतेगा true है तो false करतेगा false है तो true करतेगा last time जो हमने देखा था तो हमारे पास जो answer आया था वो true आया था लेकिन अगर मैं इसके साथ not का sign लगा दूँ और अब मैं इसको execute करूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह value false आ रही है तो not operator का काम क्या है अगर मैं यहां पे इसको not कर दूँ और अब मेरे पास जो answer आ रहा है वो false आ रहा है और अगर मैं इसके साथ दुबारा not operator apply कर दूँ तो यह को convert करके क्या कर देगा true कर देगा तो इस तरह इसको true condition operator के देख जो not operator है वो इसको reverse कर देता है इसके लाब हमारे पास दो और interesting operators है जिनमें है एक increment operator और एक decrement operator यह basically uniry operator है और यह single operand के पर apply हो जाते है simple मैं यहां से इसको remove कर जाता हूँ let's say हमारे पास a की value है 6 तो यहां पी जो plus plus operator है यह क्या करेगा यह a के अंदर एक value addition करतेगा और जब मैं a को print करवाँगा तो a की value आप 6 नहीं है बलके क्या है 7 है ठीक है यहां पर मैं पास a की value आ रही है वो क्या रही है 7 आ रही है अच्छा इसी तरह अगर मैं इसके साथ minus minus लगा देता हूँ तो अब अगर मैं अपनी a की value को print करवाता हूँ तो a की value एक कम होके 5 आ रही है अच्छा अब यह operator दो तरीके से use होता है एक विखा हम पूस्ट इंक्रिमेंट करते है और एक को पूस्ट करते है अब ही जो हम ने पढ़ा है इसको पूस्ट इंक्रिमेंट है लेट से़ klai कि मैं इसको उसी स्टेटमनट में use करते हूँ जहां पर मैं इसको प्रिंट करवा रहा है अब अगर मैं इसको प्रिंट करवाता हूँ कि मेरे पास जो आंसर आता है वो 7 की विजए 6 आ रहा है ठीक है जी इसका मतलब भी यह है basically होता ऐसे है कि post increment में पहले statement execute होती है पहले जो command हमने दी होती हो execute होती है और बात में increment होता है तो जब हम इसको दो different commands के अंदर चला रहे थे तो पहले command execute होई फिर उसके बाद increment हुआ next command तक जाते जाते उसके अंदर एक का increment आ चुका था तो अगर हम यह चाते हैं कि उसी command के अंदर जब वो variable use हो तो उसके अंदर इस्तमाल होने से पहले पहले एक का increment आ चुका हो अब अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे मारे पास जो answer आ रहा है वो 7 आ रहा है तो pre increment और post increment में basically यह difference है जी users यहाँ पे मारे पास छोटे से दो quiz हैं और I am hopeful कि आप comments के अंदर इनका जो हैं आंसर ज़रूर देंगे यहाँ पे मारे पास पहला जो question उसमें यह है कि int a is equal to 2 plus 3 multiply by 4 जब यह calculation होगी तो उसमें a की value जो होगी वो क्या होगी एक answer क्या होगा इसके लाब हमारे पास second question है int a is equal to 2 और b जो है वो equal to 5 है c के अंदर हम करते हैं a plus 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 b तो c के अंदर क्या answer आएगा क्या यह statement ठीक भी है यह नहीं यह command मैंने जो दी है यह ठीक है यह गलत है इसी तरह int d is equal to plus plus a plus b क्या यह command में ठीक है यह गलत है यह इसका answer क्या आएगा thank you for watching बाकी के लिए हम next video के